शुरू करें बच्चे, अब आप लोग शांत हो जाएँगे, क्लास शुरू की जाए। चलिए, आज का हमारा एक छोटा सा टॉपिक है जिसका नाम है product of vectors. Product of two vectors, product of two vectors. शुरू करा जाए इसको। मान लो हमारे पास कोई दो वेक्टर है, let we have two vectors A and B. हमारे पास दो वेक्टर है, कौन कौन से? ए और बी, दो वेक्टर है कोई। तो जो प्रोडक्ट होता है बच्चे, ये दो टाइप के होते हैं। नंबर एक, जिसको हम बोलते हैं स्केलर प्रोडक्ट, और नंबर दो वेक्टर प्रोडक्ट। दोनों में अंतर क्या है? स्केलर प्रोडक्ट का एक और नाम होता है और वो नाम होता है डॉट प्रोडक्ट। क्या होता है? डॉट प्रोडक्ट, और इसका मतलब होता है क्रॉस प्रोडक्ट। दोनों में डिफरेंस क्या है? डॉट प्रोडक्ट का मतलब होता है, जब भी स्केलर प्रोडक्ट ले या डॉट प्रोडक्ट ले, इसका मतलब जो रिजल्ट आएगा वो स्केलर क्वांटिटी आएगी। स्केलर क्वांटिटी आने का मतलब क्या है कि वो ओनली एनी नंबर आएगा, सिर्फ और सिर्फ क्या आएगा, एक नंबर आएगा, उसमें कोई भी डायरेक्शन एग्जिस्ट नहीं करेगी। ठीक, जैसे कि हमने दो वेक्टर्स को सॉल्व किया, तो वेक्टर्स को सॉल्व किया मतलब उनके अंदर कुछ डायरेक्शंस थी, स्पेसिफाइड डायरेक्शंस थी कि नहीं थी उसके अंदर। लेकिन जब उनका हमने डॉट प्रोडक्ट ले लिया तो एक नंबर आ गया जिसकी कोई डायरेक्शन एग्जिस्ट नहीं कर रही है। तो ऐसे प्रोडक्ट्स को हम क्या बोलते हैं? डॉट प्रोडक्ट या स्केलर प्रोडक्ट। क्लियर हो गया? वेक्टर प्रोडक्ट में क्या होगा? वेक्टर प्रोडक्ट में जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट होगा एक वेक्टर। वेक्टर का मतलब उसमें मैग्नीट्यूड भी होगा और डायरेक्शन भी होगी, लेकिन वहाँ पे डायरेक्शन नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ क्या होगा, मैग्नीट्यूड होगा। लेकिन यहाँ पे मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों होगी। तो स्केलर प्रोडक्ट क्या होते हैं? Those product in which the result only magnitude is known as scalar, या फिर the resultant vector is always a, uh, scalar vector is known as dot product. ये बाहर कौन खड़ा है भाई? अच्छा, बतियाने गए। चलिए, इतना समझ में आ गया। तो सबसे पहले हेडिंग डालेंगे हम लोग डॉट प्रोडक्ट। तो डॉट प्रोडक्ट क्या होता है देखो जरा। अभी हमारे पास दो वेक्टर हैं ए और बी, ठीक। तो ए डॉट बी का जो फॉर्मूला आता है वो होता है mod of A mod of B cos theta. क्या होता है बच्चे? Mod of A mod of B cos theta. Theta क्या है? थीटा का मतलब होता है angle between A and B. अब थोड़ा इसको और समझते हैं डिटेल में। हमारे पास तीन एक्सिस होती हैं जिनका नाम है X axis, Y axis and Z axis. X axis का नाम होता है आई कैप, डायरेक्शन दिखाते हैं, वाई एक्सिस को जे कैप डायरेक्शन दिखाते हैं और जेड एक्सिस को के कैप के डायरेक्शन से दिखाते हैं। दिखाते हैं, कोई दिक्कत? अगर हम आपसे कहें कि बताइए I dot I कितना होगा, तो वेक्टर ए हो गया आई और वेक्टर बी भी हो गया क्या आई। तो एक वेक्टर आई लगा हुआ था और दूसरा वेक्टर भी आई लगा हुआ था, दोनों के बीच का एंगल कितना है? जीरो है कि नहीं? तो इसका मतलब इसकी वैल्यू हो जाएगी mod of I mod of I cos angle कितना है। ये जो लिखा हुआ है इसको पढ़ते हैं यूनिट वेक्टर। इस आई कैप को हम क्या पढ़ते हैं? Unit vector. पहले क्लास में हमने पढ़ा रखा है इसको। और यूनिट वेक्टर का मतलब इसका जो मॉड होता है उसकी वैल्यू कितनी होगी हमेशा? वन। तो इसकी वैल्यू कितनी आ गई? वन। इसकी वैल्यू भी कितनी आ गई? वन। और कॉस जीरो की वैल्यू वन। तीनों मिला के I dot I कितना आ गया? अब अगर हम तुमसे कहें जे डॉट जे कितना होगा, बोलो, और के डॉट के भी कितना होगा? वन। तो कुछ गलत नहीं कहेंगे। इतना समझ में आ गया? मतलब I dot I हमेशा क्या होगा? वन। के डॉट के हमेशा क्या होगा? वन। जे डॉट जे हमेशा क्या होगा? वन होगा। लेकिन अगर हम कहें कि आई क्रॉस जे बताइए, आई क्रॉस नहीं सॉरी, I dot J बताइए, सॉल्व करके देखते हैं क्या होगा। फॉर्मूला होता है ए डॉट बी का mod of A mod of B cos theta, जहां थीटा होता है दोनों के बीच का, निकालो mod of I mod of J cos, दोनों के बीच एंगल कितना है? ये है आई और ये है, दोनों के बीच का कोण कितना है, एंगल कितना है? 90 डिग्री। एंगल अगर 90 डिग्री है तो कॉस कितना हो जाएगा, और हमें पता है कॉस 90 की वैल्यू जीरो, तो इसका मतलब I dot J कितना आ गया। इसका मतलब यह भी हो गया कि those vector which always perpendicular to each other their dot product always become zero.
If two vectors are perpendicular to each other then their dot product always zero. ऐसे क्वेश्चन आते हैं, लैम्डा एक वेक्टर में एक लैम्डा दिया रहेगा और दूसरे वेक्टर में भी लैम्डा कहीं लिखा रहेगा, नहीं लिखा होगा, और कह देगा कि ये दोनों आपस में परपेंडिकुलर हैं तो बताइए लैम्डा की वैल्यू, या लैम्डा की किस वैल्यू के लिए, for what value of lambda both vectors are perpendicular to each other. तो क्या करेंगे, दोनों वेक्टर का डॉट निकाल के उसको इक्वल टू किसके कर देंगे, जीरो के। अब डॉट निकालेंगे कैसे उसको हम सिखा देंगे अभी आपको, ठीक है। अभी नहीं पढ़ा बेटा क्रॉस, अभी क्या टॉपिक है डालिए। क्या दिन आते हो इस महीने में तुम कोचिंग रोज आते हो? शांति का सहयोग दीजिए, अभी मिलेगा क्रॉस मिलेगा बेटा। ये जैसे बीच में बोलना, ये किसने सिखाया तुमको? नहीं नहीं, हम जानना चाह रहे हैं। जैसे पापा घर पे बाबा को बोलते हैं, फिर मम्मी ने सिखाया है? नहीं नहीं वो तो ठीक है, उसको तो मुझे नहीं पता किसने, तुम्हें पहले पूछा किसने सिखाया ये चीज?
मुझे पता नहीं कौन सिखाया, अपने आप
दोस्तों ने सिखाया?
हाँ दोस्त।
बेटा मुझे ऐसा नहीं लगता कि दोस्त ये सब सिखाते होंगे आपको, ठीक है ना। थोड़ा सा सीरियस हो जाइए पढ़ाई को लेके बेटा, दो महीने की बात है। हाँ भाई, I dot I, I dot J हो गया, I dot J zero आ गया, ठीक। अब इसका मतलब अगर हम जे डॉट के निकालें तो कितना आएगा, और के डॉट I निकालें तो कितना आएगा? कोई दिक्कत बोलिए। तो I dot I one, J dot J one, K dot K one, लेकिन I dot J zero, K dot J zero, I dot J B, I dot K, जो भी है आपस में सब जीरो। जिन दो के बीच का एंगल 90 होगा वो सब आपस में जीरो। एक बात हो गई। दूसरी बात, इनका यूज हम करेंगे कैसे? तो मान लो अगर कोई दो वेक्टर लिख के आ गया, vector A is equals to X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, मान लो सपोज करो लिख के आ गया ये, ठीक। और वेक्टर बी इक्वल टू आ गया कितना, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap, ठीक है ना। तो अपने को निकालना क्या है, A dot B, A dot B निकालना है। तो vector A dot vector B, पहले वेक्टर ए लिख दो, X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, dot लगाए, वेक्टर बी कितना है बोलो, X two I cap plus Y two plus Z two, कोई दिक्कत यहां तक? जब मल्टीप्लाई करने का जो प्रोसीजर होता है वो क्या होता है, एक का पहले इससे करेंगे, फिर इसका इससे करेंगे, फिर इसका करेंगे ना, फिर प्लस लगा के इसको करना स्टार्ट करेंगे तीनों से। तो जब इसको इससे करेंगे आप तो क्या आएगा, x one x two number आपस में मल्टीप्लाई हो गए, और I डॉट आई आएगा कि नहीं आएगा, और I डॉट आई की वैल्यू क्या होती है, वन हो गई। X one into x two मिलके क्या हो गया, एक्स वन एक्स टू, और आई और बीच में डॉट लगाए तो डॉट इंटू आई क्या हो गए, I डॉट आई हो गए, और I डॉट आई की वैल्यू हमने क्या पढ़ी अभी अभी, तो इसका मतलब इसकी वैल्यू आ कितनी जाएगी, इसकी वैल्यू जब आप पहले वाले और पहले वाले को मल्टीप्लाई कर रहे हो तो वैल्यू आ रही है एक्स वन एक्स टू, लेकिन जब पहले वाले को दूसरे से कर रहे थे तो एक्स वन वाई टू तो आया, लेकिन साथ में I dot I dot J की वैल्यू हमने क्या पढ़ी, इसका मतलब ये जीरो हो जाएगा। फिर x one Z two but I dot K value क्या हो गई, जीरो, खत्म। अगला बोलिए Y one X two J dot I zero हो गया ना भाई, जे डॉट आई कितना होगा, जीरो। फिर Y one Y two J dot J one, तो उसका मतलब बच जाएगा क्या, वाई वन, इसी तरीके से बच जाएगा क्या, जेड वन। मतलब जब भी आप डॉट प्रोडक्ट ले रहे हो तो आई का आई से, जे का जे से और के का के से डायरेक्ट मल्टीप्लाई कर दीजिए और उनको आपस में ऐड कर दीजिए, वही आपका क्या हो जाएगा, dot product between two vectors. अब अगर बोले कि ये दोनों वेक्टर्स आपस में म्यूचुअली परपेंडिकुलर हैं तो इस तरह से करके इक्वल टू क्या कर देंगे, जीरो, और एक वैल्यू आ जाएगी खट से। आई बात सब तो आपस में प्लस से सेपरेट है ना, तो इधर उधर करेंगे माइनस प्लस में कुछ आंसर आ जाएगा। क्लियर हो गया सबको? बोलिए, नोट कीजिए इसको। हाँ बोलिए, डाउट बोलिए अब।
यहाँ पे जो आप बोल रहे हैं नाइन्टी रहेगा, आई और जे अगर जैसे तो जीरो हो जाएगा, तो ये जे के तो कहाँ नाइन्टी है?
ठीक है बेटा, जे देखो के इधर होता है और जे इधर होता है, तो ये दोनों आपस में क्या हो गए, 90। हमने इसको इधर बढ़ाने के बाद इसे दबा दिए इधर। हाँ और कौन क्या कह रहा था? हाँ
निकालेंगे उतना मैग्नीट्यूड डॉट प्रोडक्ट निकाले उतना मैग्नीट्यूड आ गया।
प्रोडक्ट निकाल लिए, डॉट प्रोडक्ट निकालेंगे, मैग्नीट्यूड नहीं आया, ये ये डॉट प्रोडक्ट आया, ये रिजल्ट आया, इसमें आई जे नहीं है, तो यही आंसर है फाइनल, कुछ नहीं लिखा ना, लिखा मैं देखो, scalar product dot product resultant scalar only any number no direction, लिख लो यहां साथ में नो डायरेक्शन।
इसका डायरेक्शन
कोई समस्या किसी को? और डाउट बोलिए, कोई डाउट है किसी को? नहीं? नोट कीजिए।
आ, हमने पढ़ लिया क्या कि ए डॉट बी की वैल्यू क्या होती है, mod of A mod of B cos theta. ये तो फॉर्मूला पढ़ा। हमें ए डॉट बी निकालना सीख लिया कि अगर दो वेक्टर दिए हैं तो उनका ए डॉट बी निकाल लेंगे। कोई दो वेक्टर, मान लो कोई दो वेक्टर दिए हैं, वेक्टर ए दिया है आपको x one i cap plus y one j cap plus z one, और वेक्टर बी दिया है आपको x two i cap plus y two j cap plus z two, ठीक है। मान लो ये दो वेक्टर दिए गए, ठीक। तो ये बताइए मॉड ऑफ ए कितना होगा, अंडर रूट, हाँ, x one square plus y one square plus mod of B कितना होगा,
X two square
x two square Y two square Z two square.
Y two square. Sir फिर से बताइए जो आप
क्या बताना है इसमें फिर से, ये फॉर्मूला होता है, अगर कोई वेक्टर गिवन है तो उसका मैग्नीट्यूड निकालने का ये फॉर्मूला होता है, आई का कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस जे के कोफिशिएंट का स्क्वायर प्लस के के कोफिशिएंट का स्क्वायर, ठीक है, और ऐसे सेम एज it is, ठीक। ये दो क्वेश्चन तो हो गए। तीसरा ए डॉट बी निकालने को कह देता तो क्या होता, बोलो। तो आई का आई से, जे का जे से, के का, तो आई का आई से करेंगे कितना आएगा, x one x two plus y one y two plus z one, अभी अभी बताया था, ठीक। एक बात बताइए, इस फॉर्मूले को देख के दिखाई दे रहा है कि मान लो दो वेक्टर दिए थे जब, तो ये तीन बातें तो निकल गई। तो अगर आपसे कह दे कि what is the angle between both vectors, angle between two vector, तो टू वेक्टर के बीच का एंगल जो होगा हम लिख सकते हैं कॉस थीटा बराबर vector A dot vector B upon mod of A. लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं भाई? ये पता है, ये पता है, ये पता है, कॉस थीटा नहीं आ जाएगा? बोलिए, आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? कोई तकलीफ किसी को? समझ में आ गया पक्का? चलो ठीक है, इतने में कोई दिक्कत नहीं है। एक प्रॉपर्टी होती है, इसको बोलते हैं commutative property. A dot B equals to होता है बी डॉट ए। क्यों होता है ऐसा? क्यों होता है ऐसा, उसको समझते हैं। मान लो एक वेक्टर लगा है ए और एक वेक्टर लगा है बी, इनके बीच का एंगल कितना है थीटा। तो ए डॉट बी किए तो कितना आ गया, ए डॉट बी कितना आ गया, mod of A mod of B cos theta, equation number 1। कोई दिक्कत? जब आप बी डॉट ए करते हो ये लगा है बी और ये लगा है, तो बी डॉट ए का मतलब ये एंगल हो गया थीटा, ये एंगल क्या हो गया थीटा। और इस केस में जब आप निकालोगे थीटे को, थीटा को कैलकुलेट करोगे ये एंगल पूरा, तो पहली चीज तो आपको ये दिया नहीं रहेगा, आपको ये एंगल थीटा दिया रहेगा, ठीक। और ये क्लॉकवाइज एंगल दिया है क्योंकि बी से ए की तरफ जा रहा है, तो इसको हम नेगेटिव लेंगे, क्योंकि एंगल लेने का सही तरीका क्या होता है, angle always taken anti clockwise from positive X axis. तो पॉजिटिव एक्स एक्सिस से एंटी क्लॉकवाइज ऊपर की तरफ लेंगे तो पॉजिटिव है, सही है। लेकिन यहाँ आंसर जब देने चलोगे बी डॉट ए के लिए, तो बी डॉट ए का मतलब हो गया, क्या लिखोगे, mod of B mod of A cos minus theta, क्योंकि angle we are taking angle as a clockwise B to A, और माइनस थीटा को हम टेकल करते हैं mod of B mod of A cos 360 minus theta, this angle. और जैसे ही 360 माइनस थीटा करोगे तो फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन ऑल पॉजिटिव, साइन और कोसेक पॉजिटिव, टेन और कॉट पॉजिटिव, और यहाँ क्या है सेक और कॉस पॉजिटिव। तो कॉस पॉजिटिव होता है, इसलिए यहाँ कितना आ जाएगा mod of A mod of B cos theta. तो बी डॉट ए की वैल्यू भी कितनी आ गई, mod of A mod of B cos theta, equation number 2। और from equation 1 and 2, from equation 1 and 2 proved. हो गया कि नहीं हो गया? कोई समस्या किसी को यहाँ तक क्लियर हो गया कि A dot B equal to किसके होता है, बी डॉट ए के। हालाँकि आएगा नहीं पेपर में ये, बस मैं बता दे रहा हूँ क्योंकि सिलेबस में है। और एक बहुत इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है जो पेपर में आ सकता है, वो नंबर एक, नंबर क्या है देखो, समझो जरा इसको। Projection of vector A in the direction of vector B, in the direction of vector B. समझना जरा इसको, क्या बोला है, प्रोजेक्शन ऑफ वेक्टर ए किसकी डायरेक्शन में, बी की डायरेक्शन। तो पहले तो डायरेक्शन वेक्टर ऑफ बी कितना होगा, डायरेक्शन ऑफ बी वेक्टर क्या होगा बोलो। किसी वेक्टर का डायरेक्शनल वेक्टर कैसे निकालते हैं, बोलो, कल पढ़ाया था लास्ट क्लास में, किसी वेक्टर का डायरेक्शन वेक्टर किसे कहते हैं? बी कैप को, यूनिट वेक्टर को। तो कितना होगा डायरेक्शन वेक्टर? बी कैप। और बी कैप निकालना आता है vector B upon mod of, कोई दिक्कत? प्रीवियस क्लास में पढ़ा रखा है ना, तो लेक्चर देखिए जाके वीडियोस में पढ़ा होगा। तो बी कैप कैसे निकालेंगे? Vector B mod of vector B, vector B upon mod of B, vector B, ठीक है। और प्रोजेक्शन निकालने के लिए फॉर्मूला हो जाएगा vector A dot B cap. Projection of vector A in the direction of vector B कितना होगा? A dot B cap. Vector A हो गया और उसको मल्टीप्लाई कर देने किससे? यूनिट वेक्टर ऑफ बी से। यूनिट वेक्टर ऑफ बी का मतलब कितना हो गया बच्चे कि बी की डायरेक्शन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं सिर्फ, और मैग्नीट्यूड तो इसका वन होगा ना। यूनिट वेक्टर का मतलब ही होता है कि मैग्नीट्यूड कितना हो गया उसका। अगर आप मॉड ऑफ बी कैलकुलेट करोगे, B cap not B, which is always क्या? वन। तो आपने सिर्फ बी की डायरेक्शन से मल्टीप्लाई कर रहे हैं किसको? ए को। तो देखा जाए ये तो एक वेक्टर है और ये उस एक नंबर है, और प्रोजेक्शन एक कांस्टेंट है कि ए का बी की डायरेक्शन में क्या कंपोनेंट है उसी को देखना है सिर्फ। मतलब समझिए ये हो क्या रहा है, पहले तो समझने की कोशिश कीजिए। मान लीजिए जब तक आप वेक्टर को विजुअलाइज नहीं कर पाएँगे ना तब तक आप समझ नहीं पाएँगे कि हो क्या रहा है। मान लीजिए ये दो वेक्टर, ये डायरेक्शनल्स थे, ठीक है, X axis, Y axis and Z axis, ठीक। एक वेक्टर ये लगा हुआ है one two three, one I cap, two I, two J cap, three. इसका मतलब क्या है? वो फोर्स लगा है। इसका मतलब हो गया एक न्यूटन का फोर्स इधर लगा है एक्स एक्सिस में, दो न्यूटन का फोर्स और तीन न्यूटन का फोर्स जेड में लगा है। अब इस वेक्टर का अगर हम कहें कि एक्स एक्सिस में कंपोनेंट कितना है, तो जितना फोर्स एक्स एक्सिस में लग रहा होगा वही तो एक्स एक्सिस का कंपोनेंट होगा। और कितना लग रहा है? वन न्यूटन। कैसे आया? वेक्टर ए कितना था पढ़ो, I cap plus two J cap plus three, अभी लिखा है ना, वेक्टर ए कितना है? I cap plus two J cap plus three, और आई की डायरेक्शन मतलब एक्स एक्सिस की डायरेक्शन क्या हो गई? I cap. Vector A I cap plus two J cap plus three, और बी कैप कितना हो गया? सिर्फ आई कैप हो गया कि नहीं हो गया? और जब आई कैप का सबसे डॉट लोगे तो सिर्फ कौन सा टर्म बचेगा? आंसर कितना आ गया? वन न्यूटन। फिर से समझिए हमने क्या बोला, हमने कहा एक फोर्स लगा है six I cap plus five J cap minus plus K cap, लगा है, मान लेते हैं लगा है। और इस फोर्स का find, uh, projection in X axis, in the direction of X axis. तो देख के क्या पता चल रहा है, पहले तो ये बताओ क्या आंसर होना चाहिए। अब प्रूफ कर देते हैं। ये लगा था वेक्टर, लगा था, तो एफ की वैल्यू पता है या ए की वैल्यू पता है, किस डायरेक्शन में निकालना है, तो एक्स एक्सिस के डायरेक्शन को क्या बोलते हैं, direction of X axis, I cap बोलते हैं कि नहीं बोलते हैं। तो प्रोजेक्शन का फॉर्मूला क्या है, vector F dot I cap. बोलो एफ की वैल्यू कितनी है, six I plus five J plus K cap dot I cap, किससे मल्टीप्लाई होगा, सिर्फ आई। आंसर कितना आ गया, छह न्यूटन लग रहा है। बात समझ में आई? लेकिन ये तो कोऑर्डिनेट एक्सिस की बात हो गई, तो एक्स वाई जेड आसान हो गए थे। लेकिन अगर एक वेक्टर का दूसरे वेक्टर के डायरेक्शन में पूछेगा तो उसके लिए कंसेप्ट की जरूरत पड़ेगी। उसका कंसेप्ट कितना सा है, दूसरे वेक्टर का यूनिट वेक्टर निकाल लो, पहले डॉट वेक्टर निकाल लो, उसको पहले वाले से क्या कर दो, डॉट प्रोडक्ट ले लो, वही आंसर हो जाएगा। आई बात समझ में? तो फॉर्मूला क्या है बच्चे इसका, बोलिए, projection equals to vector A dot B cap. Clear हो गया सबको? नोट कीजिए इसको, अभी समय है फिर क्वेश्चंस करते हैं। चलिए एनसीईआरटी 10.3 शुरू करें। पहला क्वेश्चन क्या निकालना है, find the angle between two vectors. ठीक है, क्या क्या दिया है आपको, मैग्नीट्यूड दिया है पहले क्वेश्चन में, मॉड ऑफ ए दिया है कितना, root three, mod of B कितना दिया है, और ए डॉट बी भी दे दिया है कितना, रूट सिक्स। हमने आपको बताया तीनों अगर पता है तो एंगल निकालने का क्या फॉर्मूला लगाएँगे, cos theta equals to, cos theta equals to A dot B upon mod of A mod of, फटाक से लगा दो, root six by root three into two, root three से काटेंगे कितना आ गया रूट टू, और रूट टू से कट गया तो वन बाई, तो थीटा इक्वल टू कितना आ गया पाई बाई फोर। बी वाला क्या लिया है क्वेश्चन, बी वाले में सेकंड वाले क्वेश्चन में दो वेक्टर आपको गिवन है, कौन कौन से, वेक्टर ए इक्वल टू दिया है I cap minus two J cap plus three K cap, है ना। और वेक्टर बी कितना दिया है? Three I cap minus two J cap plus K cap. बताइए क्या होगा? पहले तो एंगल निकालना है, तो एंगल निकालने के लिए किन तीन चीजों की जरूरत है? मॉड ऑफ ए की कितना हो जाएगा? Under root one plus four plus nine root fourteen. Mod of B की कितना हो जाएगा? Under root nine plus four plus one root fourteen. A dot B कितना हो जाएगा बच्चे? तीन एक कम तीन, दो दुना चार, तीन एक कम तीन, तीन तीन छह चार दस। तो कॉस थीटा का फॉर्मूला क्या होता है? A dot B upon mod of A mod of, बोले तो टेन बाई फोर्टीन। काटो कितना आ जाएगा? फाइव बाई सेवन। तो theta equal to cos inverse five by seven. कोई समस्या यहां तक? Third question, find the projection निकालना है। देखो एक और देख लो, थर्ड क्वेश्चन देखो भाई क्या लिखा है। वेक्टर ए दिया है आपको I cap minus J cap, I cap minus J cap on vector, मतलब इस वेक्टर का प्रोजेक्शन निकालना है किसकी डायरेक्शन में? बी की डायरेक्शन में, और बी की वैल्यू दी गई है आई प्लस जे। तो बी कैप कितना हो जाएगा? Vector B upon mod of B, mod of B की वैल्यू आ जाएगी रूट टू, आ जाएगी नहीं आ जाएगी? तो बी कैप कितना आ गया? One by root two I cap plus one by root two J cap, हो गया कि नहीं हो गया? तो projection of A, projection of vector A on B is equals to vector A dot B cap. A कितना है? आई माइनस जे, और बी कैप कितना आया है? One by root two I cap plus one by root two, multiply कर लो तो one by root two minus one by root two cut गया, कितना आ गया आंसर? जीरो, मतलब कोई प्रोजेक्शन नहीं है। क्लियर हो गया? क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी सेम है, करिएगा। आज का होमवर्क है आपका टेन पॉइंट थ्री कंप्लीट। क्लियर है? नोट कीजिए, सेवा समाप्त। बुक किसकी?
अरे वही ए डॉट बी करके।
चलिए अच्छा, ओए बात नहीं, बस हो गया टॉपिक एंड। चलिए पढ़ाई स्टार्ट करें। हाँ भाई, कल तीन क्वेश्चन डिस्कस कर लिए थे। क्वेश्चन नंबर फोर्थ शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या बोल रहा है बच्चे?
Find the projection of vector, ठीक है ना। तो a इक्वल टू दिया गया है कितना, i cap plus three J cap plus seven K cap, और b is equals to दिया गया है seven I cap minus plus eight K cap. सबसे पहले b कैप निकाल लें, तो b कैप का फॉर्मूला क्या होता है, B vector seven I cap minus J cap, पहले फॉर्मूला लिख दीजिए, फॉर्मूला लिखने से आपको याद हो जाएगा। तो vector B upon mod of होता है बच्चे, वेक्टर b की वैल्यू क्या हो जाएगी, seven I cap minus J cap plus eight, और मॉड ऑफ बी की वैल्यू क्या हो जाएगी, under root forty nine plus one plus sixty four, पचास और चौसठ, under root one one four. This is what B cap. Projection निकालना है, तो प्रोजेक्शन कितना आ जाएगा बोलो, प्रोजेक्शन कितना आ जाएगा, vector A dot B cap आ जाएगा। मल्टीप्लाई कर लीजिए, ए कितना है आई, और ये है सेवन बाई, तो seven by under root one one four plus तीन एकम तीन माइन नहीं हाँ प्लस नहीं सॉरी माइनस है भाई, ये माइनस लिखा है ना, कितना हो जाएगा ये minus three by under root one one four और सात अठे आठ सत्ते छप्पन plus fifty six upon under root one one four. Solve कर लेंगे, जो आएगा वही आंसर हो जाएगा। कितना आ जाएगा ये, सात में से चार तीन गई, चार साठ बटे एक सौ चौदह को सॉल्व कर सकते हैं क्या?
नहीं।
नहीं, फोर्टीन को वन वन फोर। चलिए अच्छा, क्वेश्चन नंबर पांच देखते हैं। पांचवा क्या लिखा है बेटा, show that each of the given vectors is unit vector. देखो यूनिट वेक्टर की कंडीशन क्या है, यूनिट वेक्टर होने के लिए, यूनिट वेक्टर है अगर, तो वेक्टर ए का मॉड हमेशा क्या रहेगा, तो इसमें पहला ऑप्शन दिया गया है वन अपॉन सेवन, अंदर मल्टीप्लाई करके लिखो इसको, two by seven I cap plus three J by seven plus six by seven K cap, ठीक है, दिस इज वेक्टर ए। तो मॉड ऑफ ए निकाल लो, under root four by forty nine plus nine by forty nine plus thirty six by forty nine, और ये कट के कितना आ गया वन। इसका मतलब ये एक यूनिट वेक्टर है। बाकी ऐसे कर लेंगे।
और देख के भी पता चल रहा है सबके मैग्नीट्यूड आपस में ऊपर नीचे अगल बगल बदले हुए हैं, तो वैल्यूज को जब लिखेंगे तो सब में three by seven, six by seven और टू बाई सेवन आएगा। आएगा कि नहीं आएगा?
पिछले एक्सरसाइज में भी ये सब कर
हाँ लगभग। हमने आपसे कहा ना वेक्टर एक ऐसा टॉपिक है जिसको आप दो बार अगर लगा लेंगे तो पेपर में गारंटीड नंबर मिलेंगे, और यही वेक्टर एक ऐसा टॉपिक है जो जेईई एडवांस क्लियर कराता है बच्चों का।
कितने नंबर का
सोलह नंबर का जेईई एडवांस में आता है क्वेश्चन, इससे बोर्ड्स में भी सोलह नंबर आता है, पंद्रह सोलह number. Vector three D JEE mains में दो क्वेश्चन आते हैं वेक्टर से, नहीं चौदह सोलह नंबर आते हैं क्वेश्चन, दोनों मिला के बोल रहा हूं, वेक्टर थ्री डी मिला के।
चौदह नंबर है चौदह।
ये ऐसा टॉपिक है जो जेईई एडवांस तक क्लियर होते हैं बच्चों के। क्यों? क्योंकि इसमें ज्यादा कंसेप्ट नहीं है, ठीक है ना, लेकिन चीजें थोड़ी सी ट्रिकी हैं जो दिखाई नहीं दे रही हैं, क्योंकि टू डायमेंशन की बात ना हो के थ्री डायमेंशन पढ़ना पड़ता है अपने को। तो इतना ज्यादा दिमाग मत लगाइए, सिर्फ और सिर्फ कोशिश कीजिए आप क्या कि क्वेश्चंस को दो बार लगा लीजिए ईमानदारी से, और एनसीईआरटी एक बार अच्छे से एग्जाम्पल एग्जाम्पल में देख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं होगी आपको बोर्ड्स में। और कितना साइड हो जाओ यार। चलिए क्वेश्चन नंबर छह देखते हैं क्या लिखा है। क्वेश्चन नंबर सिक्स भी देखिए पहले, बाद में नोट कीजिएगा। फाइंड ए एंड बी लिखा है। इफ ए और बी फाइंड करना है, दिया है A vector A plus vector B dot A minus B equals to eight, ये मान लो गिवन है, ठीक है, और गिवन है mod of A equal to eight of mod of B. तो देखा जाए अपने को दो वैल्यूज निकालनी थी, है ना, ए और बी, और अपने को दो वैल्यू सॉल्व करने के लिए दो इक्वेशन चाहिए थी। एक इक्वेशन ये दी और एक इक्वेशन, दोनों इक्वेशन अवेलेबल हैं कि नहीं है? कोई दिक्कत? चलो a plus B into A minus B का फॉर्मूला तो A square minus B square होता है, लेकिन क्या यहां पे भी होगा? तो देखते हैं, ये डॉट लगा है और डॉट लगे होने से इसको हम जब मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा vector A dot vector A plus minus, इसको इससे करेंगे जब तो minus A dot B plus B को ए से करेंगे तो B dot A minus B dot equals to eight. हमें पता है A dot B equals to होता है बी डॉट, होता है कि नहीं होता है? तो यहां पे जब रिप्लेस कर दोगे तो ए डॉट ए का मतलब हो गया mod of A, mod of A cos zero, क्योंकि ए का ए से ही डायरेक्शन कितना हो जाएगा zero, minus A dot B plus B dot A को हम लिख सकते हैं ए डॉट बी, तो A dot B minus mod of B mod of B cos zero equal to eight. ये बन गया जीरो खत्म वन, ए स्क्वायर और ये और ये minus B square equal to eight. Mod of A की वैल्यू एट बी है, उठा के रख दो तो कितना आ गया, sixty four B square minus B square equal to eight. कितना आ गया ये,
Sixty three B square is
तो B square equals to eight by, तो बी इक्वल्स टू कितना आ गया, अंडर रूट एट बाई, कोई दिक्कत, और ए इक्वल टू कितना आ गया, eight root eight by sixty three. देख लो आंसर समझ में आ गया? हाँ बोलियो,
डायरेक्ट वही नहीं कर सकते जैसे बी डॉट ए की वैल्यू जीरो होती है।
फिर से बोलो।
जैसे बी डॉट
बेटा वेक्टर है ये, ये नॉर्मल, अ, एक्स वाई नहीं है, तो हम इसमें एंगल को लेके चलेंगे, विदाउट एंगल बात नहीं करेंगे, ठीक है ना। वेक्टर्स हैं इसलिए, इसीलिए मैंने कहा ना टफ नहीं है, बट जो प्रोसेस है उसको फॉलो करना आना चाहिए। नोट कीजिए, बकवास नहीं, अच्छा सर शांत हो जाइए। क्वेश्चन नंबर सात, देखो क्या लिखा हुआ है, कुछ वैल्यूज दी है, इन दोनों का सॉल्व करके निकालना है। सेम क्वेश्चन है, three A minus five B dot two A plus seven B, ठीक है ना। सॉल्व किया जाए, मल्टीप्लाई करो, थ्री टू जा six, A dot A, three seven जा twenty one A dot B minus five two जा ten B dot A minus thirty five B dot, ये स्टेप जरूर लिखिएगा।
सर अगर सर ऐसे जो ये हम सर लगाए हैं
हाँ नहीं लगाते हैं तो गलत हो जाएगा वो, ठीक है। तो ए डॉट ए का एंगल खुद से जीरो हो गया, इसलिए वैल्यू हो गई six mod of A mod of A cos zero plus twenty one A dot B minus ten B dot A को लिख सकते हैं ए डॉट बी, लिख सकते हैं नहीं लिख सकते हैं, minus thirty five mod of B mod of B cos zero. ये हो गया सिक्स ए स्क्वायर, इक्कीस में से दस गई ग्यारह A dot B minus thirty five B square, यही आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत यहां तक समझ में आ गया? अगला देखिए क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर एट क्या दे रहा है बच्चे? Find the magnitude of two vectors. बेटा चुप होने की कोशिश करके देखिए आप, शायद आप हो सकते हो। Find the magnitude of two vectors A and B, ठीक है, मैग्नीट्यूड निकालना है, having the same magnitude and such that the angle between them is 60 degree and their scalar product is 1 by 2. Scalar product का मतलब हो गया, लेट कर लेते हैं two vectors A and B, there is theta, the angle is 60 degree and their scalar product, बोले तो dot product is 1 by, तो what is the formula of A dot B? A B cos theta. जरूरी नहीं आप मॉड लगाइए, कुछ नहीं लगा रहे हैं, जैसे आपने कहा ना कि अगर सर एरो ना लगाए तो, तो एरो नहीं लगाओगे तो मैग्नीट्यूड माना जाएगा, वेक्टर नहीं माना जाएगा। Cos theta equal to one by two, तो और क्वेश्चन में दिया है कि mod of A equal to mod of, तो आप यहां लिख सकते हैं A square cos 60 equals to one by two, cos 60 की value one by two, one by two, तो ए की वैल्यू कितनी आ गई वन, तो ए की वैल्यू आ गई प्लस माइनस वन, और बी की वैल्यू भी कितनी आ गई प्लस माइनस। कोई समस्या? नोट कर लीजिए, रुक जाइए अभी पहले और देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए क्या लिखा है, find mod of x if a unit vector A, एक ऐसा है यूनिट वेक्टर है, ए यूनिट वेक्टर है मतलब मॉड ऑफ ए कितना हो गया वन, हो गया कि नहीं हो गया? और दिया है x minus a dot x minus b equals to बारह। अभी हमने इस टाइप के क्वेश्चंस कराए थे कि a dot a minus a plus b या ए माइनस बी, दोनों में माइनस नहीं आता, एक में प्लस है ना, ये हमने गलत लिख दिया है, ए प्लस है ना, इसकी वैल्यू आएगी सॉल्व करके एक्स स्क्वायर माइनस और मॉड ऑफ it one है तो x square equal to minus one equal to twelve, तो एक्स स्क्वायर इक्वल टू आ जाएगा इलेवन, तो x equal to under root, अच्छा सॉरी सॉरी उधर जाएगा तो ऐड हो जाएगा रूट थर्टीन, ये आंसर हो जाएगा। कोई दिक्कत? अगला क्वेश्चन क्या लिखा है, क्वेश्चन नंबर टेंथ, रुक जाओ रुक जाओ, कोई जल्दी आ रहे हो। दो वेक्टर दिए गए हैं A B and C are such that A plus lambda B is perpendicular to C. तो पहले तो वेक्टर ए लिख ले, वेक्टर ए कितना लिखा हुआ है Vector A equal to दिया है two i cap plus two j cap plus three k cap, और वेक्टर बी दिया है minus i cap plus two j cap plus k cap, और वेक्टर सी दिया है three i cap plus J cap. आपको बोला है कि पहले तो ए प्लस लैम्डा बी निकाल लो, ठीक है ना। तो ए प्लस लैम्डा बी कितना हो जाएगा बोलो? ए है two,
Minus two lambda.
two i plus two j plus three k plus lambda into B कितना है?
Minus
Minus i two j plus k. Multiply करके ऐड कर लो,
sir multiply
two minus lambda I
sir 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 multiply sir lambda
अरे lambda
plus two plus two lambda j plus three plus lambda k, ठीक है ना। ये तुम्हारा आ गया ए प्लस लैम्डा बी। और बोल रहा है क्वेश्चन में कि this is perpendicular to C. Perpendicular to C का मतलब क्या हो गया कि A plus lambda B dot C equal to क्या होना चाहिए? जीरो। क्यों होना चाहिए? क्योंकि लास्ट क्लास में डिस्कस किया था मैंने कि अगर दो वेक्टर्स परपेंडिकुलर हैं एक दूसरे के तो उनके डॉट प्रोडक्ट क्या होंगे? जीरो होंगे। ये बात मैंने बताई थी कि नहीं बताई थी? तो उस केस में आ, कहाँ गया? हाँ, ये टू माइनस लैम्डा और सी, तो थ्री इंटू क्या हो जाएगा? आई का आई से कर ले, two minus lambda plus two plus two lambda equals to six minus three lambda plus two plus two lambda equals to zero. छः दो आठ, उधर गया तो माइनस आठ, और माइनस तीन में से लैम्डा गया माइनस लैम्डा, लैम्डा से लैम्डा कट, माइनस से माइनस कट गया, लैम्डा इक्वल टू आ गया एट। कोई दिक्कत किसी को? नोट कीजिए।
डॉट डॉट बोलना भूल गए।
<laughs> चलिए अच्छा, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखिए। बात नहीं बच्चे, क्वेश्चन नंबर इलेवन देखो, दो वेक्टर दिए गए हैं, हम मान लेते हैं एक एल है वेक्टर, क्या दिया गया है vector L? Mod of A into vector B plus mod of B vector A, और एम दिया गया है Mod of A vector B minus mod of B vector A दिया गया है, इज परपेंडिकुलर बोला है। परपेंडिकुलर होने का मतलब vector L dot vector M की वैल्यू क्या आनी चाहिए for any two non zeros vector of A and B. मतलब ये प्रूफ करना है कि ए और बी जीरो वेक्टर नहीं है, ठीक है। तो एल डॉट एम को रख दो अगर साथ में, तो mod of A vector B, मतलब ये एक वेक्टर लिखा है बेसिकली पूरा, plus mod of B vector A dot mod of A vector B minus mod of B vector A. तो A plus B A minus B बन रहा है, सीधा सीधा स्क्वायर कर दे, तो A square into vector B dot B plus sorry minus B square into A dot A equal to zero. क्यों हुआ ऐसा? Mod A mod A multiply हो गया, मॉड ए स्क्वायर हो गया, क्योंकि तो नंबर्स था, टू बी टू बी लिखा था vector B, two two four हो गया, लेकिन बी और बी तो आपस में बी डॉट बी बन गए ना, और ये ए डॉट, अभी अभी हमने पढ़ाया दोनों वेक्टर के बीच का एंगल जीरो है, जीरो है तो B dot B mod of B mod of B cos zero, cos zero की वैल्यू वन हो गई, तो बेसिकली ये बन गया ए स्क्वायर बी स्क्वायर।
सर वो प्लस जो प्लस मॉड भी है माइनस मॉड भी है तो कट नहीं जाएगा अंदर जाता है।
हाँ वो अंदर वाला कट चुका है, ये और ये और ये और ये आपस में कट चुका है, तो ये हो गया बी स्क्वायर, और ये कितना बन गया B square equal to zero, तो इधर जीरो आ गया कि नहीं आ गया बोलिए?
सर एक बार उसके उस ऊपर वाला फिर से।
या फिर आप इसको ऐसे करिए, इक्वल टू जीरो मत लीजिए, इक्वल टू जीरो आप मत लीजिए, और यहां लिख दीजिए टेकिंग एल एच एस, क्योंकि हमें प्रूफ करना था ये बेसिकली कि एल और एम दोनों क्या हैं, एक दूसरे के परपेंडिकुलर हैं, तो इधर भी जीरो आ गया कि नहीं आ गया, और equal to R H S है, हेंस प्रूफ्ड। भाई परपेंडिकुलर होने की कंडीशन है, इसको फुलफिल कर रहा है, इसका मतलब ये एक क्या है, परपेंडिकुलर है दोनों आपस में। देखो दो वेक्टर एल और एम दिए गए हैं, ठीक, दोनों आपस में परपेंडिकुलर बोल रहा है for two non zero vectors, तो एल डॉट एम की वैल्यू जीरो होनी चाहिए, एल डॉट एम सॉल्व कर लिया हमने, जीरो आ गया।
वही वो जो सॉल्व किए उसके सेकंड वाला स्टेप बताइए।
ये वाला ए और ए, ए हो गया ए स्क्वायर, बी और बी मिलके बी डॉट हो गया, ठीक, तो बी डॉट की वैल्यू हो गई बी स्क्वायर। ऐसे इधर भी कर दिए, जब इसको इससे किए प्लस माइनस माइनस बी और बी बी स्क्वायर, ए और ए, नहीं ये नहीं कटेगा बेटा, ये दोनों नहीं कटेगा, ये ये वाला और ये और ये कटेगा।
इसको सर वो कट
अरे आपने A plus B A minus B देखा है?
समझ गए समझ गए अपना बताइए।
<laughs> तो ये ये मल्टीप्लाई होता है, ये ये बच जाता है, बाकी कट जाते हैं, ठीक है ना।